Hello everyone, welcome back to my channel. आम का मौसम आते ही सभी को आम बहुत पसंद होते हैं और हम उसको अलग-अलग तरीके से खाते हैं। तो आज हम बनाएंगे मैंगो आइसक्रीम, जिसको बनाने में हमें बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसको हम बिना गैस जलाए बनाएंगे। इसके लिए हमने एक कटा हुआ आम ले लिया है, पका हुआ, और फ्रेश क्रीम या घर पर ही जो आपके पास मलाई हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हम दो टेबलस्पून इसमें फ्रेश क्रीम या मलाई डालेंगे और इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें दो tablespoon Milkmaid. Milkmaid mostly सभी घरों में आज के टाइम में मिल ही जाता है। मिल्क मेड अगर आपके पास नहीं है तो आप मिल्क पाउडर का इस्तेमाल भी यहाँ पर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात का विशेष ध्यान रखें, यदि आप मिल्क मेड डालते हैं तो आपको इसमें दूसरे किसी अन्य मीठे की ज़रूरत नहीं है, चीनी की या खांड की किसी भी चीज़ की। और अगर आप मिल्क पाउडर डालते हैं तो आपको इसमें थोड़ा सा चीनी और मिलाना होगा। और अब इन सभी चीज़ों को हमने मिला करके मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, अच्छे से चला लिया है। और ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छा स्मूथ सा एक पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। और हमारी आइसक्रीम के लिए हमारा जो मिश्रण है वो रेडी है। अब हम इसको आइसक्रीम जमाने वाले अलग-अलग सांचों में, आप कप में, कटोरी में या जैसे भी किसी भी चीज़ में इनको जिस भी शेप में देना चाहें इनको इसमें डालेंगे और थोड़ा सा इनको हाथ से टैप कर देंगे ताकि इनके अंदर हवा के बबल्स ना बने और आइसक्रीम जो है अच्छे से बन जाए। और अब हम इन सभी को सिल्वर फॉइल के साथ कवर कर देंगे और इनके बीच में हम एक लगा देंगे आइसक्रीम वाली जो स्टिक होती है उसको इसके अंदर डाल के कवर करके इसको फ्रीज़र में लगा देंगे सात आठ घंटे के लिए। और हमारी आइसक्रीम बिना किसी गैस का चूल्हा जलाए बन करके तैयार हो गई है। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो इसको पाँच छः घंटे के बाद हम देखेंगे निकाल के, तो हमारी आइसक्रीम जो है वो बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हो जाएगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं इसी तरह की अगले किसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।